हाल का दौर। लातीनी अमेरिका के अनेक देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था को चुनने के बाद 1980 में लोकतंत्र तेज़ी से फैला। सोवियत संघ के बिखराव के साथ ये प्रक्रिया और तेज हो गई। सोवियत संघ का कई कम्युनिस्ट देशों पर नियंत्रण था। उन्नीस सौ नवासी नब्बे के दौर में इन देशों ने अपनी आज़ादी की घोषणा की और लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित करने का फैसला किया। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के पंद्रह गणराज्यों की आज़ादी की घोषणा के साथ सोवियत संघ पूरी तरह से बिखर गया। पूर्वी यूरोप पर से सोवियत नियंत्रण की समाप्ति और सोवियत संघ के टूटने का दुनिया के राजनैतिक नक्शे पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा। इस अवधि में हमारे पड़ोस में भी लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित की जा रही थी। 1990 में पाकिस्तान और बांग्लादेश में लोकतंत्र ने सैनिक शासन को प्रतिस्थापित कर दिया। 2005 तक लगभग 140 देश लोकतांत्रिक देश बन गए थे। दुर्भाग्यवश पाकिस्तान में लोकतांत्रिक सरकार लंबे समय तक नहीं चली। जनरल मुशर्रफ ने 1999 में पाकिस्तान में फिर से सैन्य शासन स्थापित कर दिया। इसी तरह बर्मा, आधुनिक म्यांमार ने 1948 में औपनिवेशिक शासन से स्वतंत्रता प्राप्त की। इसने एक लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित की, जिसे उन्नीस सौ बासठ में सेना द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया। तीस वर्षों के बाद 1990 में चुनाव हुए। आंग सान सू ची, जिन्हें सू ची पुकारा जाता था, उनकी अगुवाई वाली नेशनल लीग फॉर democracy ने चुनाव जीते, पर फौजी शासकों ने चुनाव परिणामों को स्वीकार करने से इनकार कर दिया और अधिकांश निर्वाचित नेताओं को जेल में डाल दिया। म्यांमार के लोग अभी भी अपने लोकतांत्रिक अधिकार पाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। लोकतंत्र के लिए संघर्ष कई अन्य देशों में भी जारी है।